नमस्कार, मैं हूं सांत्वना और आप देख रहे हैं News4Nation. खबर है शिक्षक अभ्यर्थियों के लिए। Bihar में 1200 नियोजन इकाइयों में 11,000 पदों के लिए शिक्षक अभ्यर्थियों की काउंसलिंग अब जल्द शुरू होने जा रही है। आपको बता दें कि इसके लिए शिक्षा विभाग ने सभी जिलों के शिक्षा अधिकारियों को दिशा निर्देश जारी किया है कि काउंसलिंग के लिए अब वो तैयारियां शुरू कर दें और साथ ही इसकी तिथि व तय संबंधित रिपोर्ट भी मुख्यालय को शनिवार तक सौंप दे। क्या है पूरी खबर, आइए बताते हैं आपको विस्तार से। Bihar में 1200 नियोजन इकाइयों में शिक्षक के 11,000 पदों के लिए शिक्षक अभ्यर्थियों की काउंसलिंग जल्द होगी। इसके लिए शिक्षा विभाग ने सभी जिला शिक्षा अधिकारियों को निर्देश दिया है कि काउंसलिंग की तैयारियों के साथ ही इसकी तिथि तय संबंधी रिपोर्ट शनिवार तक मुख्यालय को दे। इससे पहले विभाग के अपर मुख्य सचिव संजय कुमार ने शुक्रवार को सभी जिलों में चौरानवे हजार प्रारंभिक शिक्षकों के पदों के विरुद्ध चल रही नियोजन प्रक्रिया की समीक्षा की। बैठक में जिला शिक्षा अधिकारियों ने अपर मुख्य सचिव संजय कुमार को अवगत कराया कि अधिसंख्य नियोजन इकाइयों की ओर काउंसलिंग के बाद शिक्षकों के प्रमाण पत्रों और चयन प्रक्रिया संबंधी रिपोर्ट नहीं दी जा रही है। इससे जिला शिक्षा कार्यालय के स्तर में एनआईसी के विभागीय पोर्टल पर रिपोर्ट अपलोड करने में देरी हो रही है। वैसे अड़तीस हजार पदों पर शिक्षक अभ्यर्थियों की बहाली हो चुकी है, जिनके प्रमाण पत्रों की जांच के बाद दिसंबर के बाद नियुक्ति पत्र दिए जाएंगे। अपर मुख्य सचिव ने सभी डीईओ को आदेश दिया है कि यदि 48 घंटे के अंदर जिन नियोजन इकाइयों से रिपोर्ट नहीं मिलती है उनके खिलाफ कार्रवाई करे। शिक्षा विभाग की बैठक में सभी जिलों से प्रारंभिक शिक्षकों के लिए तकरीबन अड़तालीस हजार पद खाली होने की जानकारी दी गई। हालांकि इनमें वे ग्यारह हजार पद शामिल है जिन पर काउंसलिंग होना है। इसके बाद जो पद खाली रह जाएंगे उसे सातवें चरण में होने वाली शिक्षक नियोजन प्रक्रिया में शामिल किया जाएगा। अपर मुख्य सचिव के मुताबिक 30 जून 2019 तक के रिक्तियों के विरुद्ध ही छठे चरण की शिक्षक नियोजन चल रही है। 1 जुलाई 2019 से अब तक विद्यालयों में जो रिक्तियां होंगी उसे भी शामिल कर सातवें चरण की नियुक्ति हेतु विज्ञापन निकाला जाएगा। शिक्षा मंत्री विजय कुमार चौधरी ने कई नियोजन इकाइयों में फर्जी सर्टिफिकेट के आधार पर चयनित शिक्षक अभ्यर्थियों की सूचना मिलने पर कहा कि इसे हम गंभीरता से ले रहे हैं और जांच में जिस शिक्षक का सर्टिफिकेट फर्जी पकड़ा जाएगा उसके खिलाफ सख्त कार्रवाई करते हुए प्राथमिकी दर्ज होगी। इसलिए पोर्टल पर चयनित शिक्षकों के नाम, पता समेत प्रमाण पत्रों के सभी ब्यौरे अपलोड कराए जा रहे हैं और उनके सत्यापन के बाद ही नियुक्ति पत्र दिए जाएंगे।
आपको बता दें कि नीतीश सरकार जब से सत्ता में आई है 2006 से वो लगातार शिक्षकों के नियोजन के लिए प्रयासरत है। आपको बता दें कि इसके पहले नब्बे हज़ार पदों पर शिक्षकों की नियुक्ति की जानी थी, जिसमें से आज भी अड़तालीस हज़ार पद खाली है। इसके पहले दो दफे काउंसलिंग भी की गई है और इस बार ग्यारह हज़ार पदों पर काउंसलिंग होनी है। शिक्षा विभाग के मंत्री vijay chaudhary ने ये बयान भी दिया है कि अब वो इस मसले को गंभीरता से लेंगे और दिसंबर के बाद से शिक्षकों की नियुक्ति भी शुरू की जाएगी। Bihar में असल मुद्दा है कि Bihar के बच्चों को और युवाओं को मजबूत किया जाए उनके ज़मीनी स्तर से, और लगातार कोशिश की जा रही है सरकार की तरफ से कि कैसे प्राथमिक स्कूलों में शिक्षा को मजबूती दी जाए ज़मीनी स्तर से, हर प्रखंड में, ग्राम पंचायतों में और नगर निकाय में भी। तो अभी के लिए बस इतना ही। अन्य कई अपडेट्स के लिए हमारे साथ जुड़े रहे News4Nation में। नमस्कार।